नमस्कार, आप देख रहे हैं Cook With Renuka. फ्रेंड्स, आज बना रहे हैं टमाटर की चटपटी चटकारेदार खट्टी मीठी चटनी, जो खाने में बेहद ही टेस्टी लगती है और हम बिना लहसुन प्याज का उपयोग करे हुए इस चटनी को बनाएँगे और ये चटनी हमेशा भंडारे में बनाई जाती है। तो ये चटनी हम बना के तैयार करेंगे। ये मैंने एक किलो टमाटर ले लिए हैं। ये हमारे किचन गार्डन के टमाटर हैं, बढ़िया से लाल लाल पके पके टमाटर हैं और इसी टमाटर से हम चटनी बना के तैयार करेंगे। बहुत ही बढ़िया लगती है ये चटनी खाने में। आप पूड़ी, पराठे, दाल, चावल और पकौड़े के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले करना क्या है, गैस ऑन करके पैन रखना है, उसमें डाल देना है एक चम्मच ऑयल और इसे अच्छे से गर्म होने देना है। आप चाहें तो इसकी जगह सरसों तेल भी उपयोग कर सकते हैं। ऑयल को गर्म होने देंगे और इसमें डाल देंगे हम एक चौथाई चम्मच हींग। दानेदार हींग है तो क्या करना है कि इसको जो हींग को अच्छी तरीके से चम्मच से अच्छी तरीके से इस तरीके से ऐसे क्रश कर देना है, जिससे कि ये ऑयल में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और बढ़िया सी खुशबू और बढ़िया सा स्वाद जो है आने लग जाए और बढ़िया सा स्वाद जो आएगा, जिससे कि चटनी है बहुत ही टेस्टी लगेगी। अब क्या करेंगे, एक चौथाई चम्मच मेथी दाना डाल देंगे, एक चम्मच सौंफ डालेंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे और अच्छे तरह से इन्हें चटकने देंगे। और फिर क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे वो जो टमाटर हमने लिए थे वो काट कर इसमें हम डाल देंगे। और टमाटर जो है हमें छोटे टुकड़ों में काटना है, बिल्कुल बारीक काटना है, जिससे कि जल्दी से ये गल जाए। और ध्यान रखना है बढ़िया पके टमाटर लेना है इसके लिए। और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है और इसे अच्छी तरीके से हमने चला देना है और इसे थोड़ा पकने देना है और अच्छी तरीके से फिर चलाएँ, जिससे कि सारे मसाले जो हैं टमाटर में बढ़िया से मिक्स हो जाएँ। ये टमाटर जल्दी से पक जाएँगे क्योंकि बहुत पके हुए टमाटर हमने लिए तो जल्दी से गल जाएँगे। और अब क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे हम एक छोटी चम्मच नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और अगर आप इसे व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें एक चम्मच या मतलब छोटी चम्मच सेंधा नमक डाल दें, तो ये व्रत के काम भी आ जाएगी। तो बढ़िया से इसे चला दें, क्योंकि हम इसमें लहसुन प्याज का उपयोग बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। तो ये जो चटनी है हम व्रत में भी बना के इसका उपयोग कर सकते हैं, खा सकते हैं। और इसे ढककर एक से दो मिनट के लिए हल्का सा पकाना है हमको और इसे फिर चलाना है, जिससे कि ये जले ना। और बढ़िया से इसे चला देंगे और डाल देंगे इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके डालना है इसमें हमने। और इसे भी बढ़िया से ऐसे मिक्स कर देंगे। बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है चटनी में अदरक डालने से। तो बढ़िया से इसे हमने चला दिया है और अब इसे मिक्स भी कर दिया। फिर इसे ढकेंगे हम और इसे मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। बस थोड़ी देर के लिए ढकना है। और हमने इसे फिर से खोला और इसे चला दिया। देखिए टमाटर अच्छी तरीके से गल रहे हैं, थोड़े से बचे हैं।
इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे और बढ़िया से चलाने के बाद हम क्या करेंगे, इसे ना ही हमें मिक्सी में प्यूरी बनाना है, ना ही हमें पीसना है। इसे करना क्या है, एक मैशर लेना है और मैशर से इस तरीके से इसे मैश कर देना है, जिससे क्या होगा कि जो टमाटर के छोटे छोटे टुकड़े भी होंगे ना तो वो बढ़िया से इससे मैश हो जाएँगे और खाने में चटनी अच्छी लगने लगेगी। टमाटर के जो टुकड़े हैं वो मुँह में नहीं आएँगे, है ना। तो बढ़िया से इसे इसे मैश कर देना है इस तरीके से। और जो Tamater ki chutney आप इसे व्रत में भी ले सकते हैं और काफ़ी दिनों तक इसे आप रख भी सकते हैं। एक महीने तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं। जब ये ठंडी हो जाए, बनने के बाद ठंडी हो जाएगी तो इसे क्या करेंगे, कंटेनर में डालेंगे, जो एयर टाइट कंटेनर हो उसमें डालें और इसे आप फ्रिज में रख दें, तो ये एक महीने आराम से चल जाएगी। ये हमने बढ़िया से इसे मैश कर दिया है। अब इसमें क्या करना है, कुछ मसाले और हम इसमें डालेंगे और इसे इस तरीके से लो फ्लेम पे थोड़ा सा पकने दें। फिर डाल देंगे इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इसके बाद फिर एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच में डाल देना है हमको काश्मीरी लाल मिर्च और इसी में थोड़ी सी चटपटी मिर्च भी मैंने मिला दी थी। और इसके बाद इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच काला नमक। ये काला नमक भी इसमें हमने डाल दिया और बढ़िया से इसे चला देंगे। अगर आप व्रत के लिए बनाएं तो काले और सफ़ेद दोनों नमक ना डाल के आप इसमें केवल सेंधा नमक डालें और अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए चलाएं और इसे हल्का सा भूनते रहें, जिससे कि जो मसाले हैं उनका कच्चापन दूर हो जाए और बढ़िया से मसाले इस टमाटर में मिक्स हो जाए। और अब इसे हमने ढक दिया है और ढककर थोड़ी देर के लिए पकाना है। ये फिर से हम इसे चलाएंगे। ये देखिए बढ़िया से चलाते रहने से ये हुआ कि जली नहीं नीचे से, नहीं तो टमाटर जल्दी से जल जाते हैं, तो इसलिए इसे इस तरीके से चलाते रहें। अब डाल देंगे एक चौथाई कप चीनी। हमने एक किलो टमाटर लिए थे इसलिए हमने एक चौथाई कप चीनी इसमें डाली है और इसे भी बढ़िया से इसे मिक्स करते हुए चला देंगे और थोड़ा सा चलाते रहना है, जैसे कि चीनी जो है नीचे जमे ना और जले ना, ठीक। और इसके बाद चलाते रहना है। चलाने के बाद थोड़ी देर के लिए ढकना है, जिससे कि जो चीनी है अच्छे से पिघल जाए और टमाटर में मिक्स हो जाए। और गैस की फ्लेम को लो कर देना है। ये बढ़िया सा हमने इसमें चला दिया। अब इसके बाद फिर से इसे चलाएंगे। ये हमने चला दी। अब इसके बाद इसे थोड़ी देर चलाते रहना है। इससे क्या हुआ कि जो, जो हमने चीनी डाली है ना, तो वो नीचे चिपके ना। ये बढ़िया सी हमारी Tamater ki khatti mithi chutney बनके तैयार हो गई है। बिना लहसुन प्याज की ये चटनी अब हम इसे सर्व कर देते हैं। और ये चटनी आप व्रत में भी बनाकर रख सकते हैं और खा सकते हैं। और ये पूड़ी पराठे, खिचड़ी, दाल, चावल सबके साथ बहुत अच्छी लगती है। पकौड़े के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगती है ये चटनी। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगली रेसिपी के वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।